हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? मैं आज तक आपके सामने जब जब आया यूट्यूब पे कुछ पढ़ा रहा था, पर मेरा आज रीज़न यहाँ आने का पढ़ाना नहीं है। आपके एग्ज़ाम में एक महीने से कम टाइम बाकी है और मुझे बहुत सारे कॉल्स आ रहे हैं, बहुत सारे मैसेजेस आते हैं कि सर पैनिक हो रहा है, स्ट्रेस हो रहा है, नींद नहीं आ रही है, या सर बहुत सारा सिलेबस छूटा हुआ है, मेरा प्री नहीं होगा तो क्या होगा। बहुत बहुत सारे इश्यूज, बहुत सारे बच्चे इस तरह से हमें अप्रोच करते हैं कि उनका कुछ सोल्यूशन बताएं। तो मैं आज उन चीज़ों पे थोड़ी सी बातें करना चाहता हूँ कि हम अब जो भी समय बचा है, जितना भी टाइम बचा है, उससे उसमें अपनी प्रिपरेशन को किस तरीके से स्ट्रीमलाइन करें, किस तरीके से उसे और अच्छे अच्छे की तरफ लेके जाएं। देखिए, Prelims ना, प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन जितना हमारा एक्सपीरियंस है उसके बेसिस पे हम बोल सकते हैं will depend a lot on what you are doing in those two hours. आप उन दो घंटों में क्या कर रहे हैं, क्योंकि अगर आप एग्जामिनेशन हॉल में बहुत स्ट्रेस्ड होके जाएंगे, बहुत ऐसे परेशान होके जाएंगे, तो आपका जो पोटेंशियल है ना उससे पंद्रह बीस नंबर कम लेके आएंगे। पर आप अगर एग्जामिनेशन हॉल में कॉन्फिडेंस के साथ जाएंगे, बहुत काम कंपोज्ड सिचुएशन में जाएंगे, तो आप अपने पोटेंशियल के बराबर परफॉर्म कर पाएंगे। तो सबसे पहला है कि अगले पच्चीस, छब्बीस, सत्ताईस जितने भी दिन अभी बाकी हैं, उस पीरियड में ना स्ट्रेस कम करने की ओर थोड़ा सा हमें जाना होगा। एक बहुत बड़ा फैक्टर होता है कि एक बहुत बड़ा फैक्टर स्ट्रेस ज़्यादा होने का होता है कि हम ना बहुत सारी नई-नई चीज़ें उठाने लग जाते हैं। एग्ज़ाम का एक महीना बाकी है, हम मार्केट में जाएंगे और एक और बुक, ओह ये बहुत अच्छा लग रहा है, चलो मैं ये पढ़ना शुरू कर देता हूँ। या फिर लाइब्रेरी में कोई दोस्त कुछ पढ़ रहा होगा, कोई नई किताब पढ़ रहा होगा, हम वो उठा के, अरे ये तो बहुत अच्छा कंटेंट है, ये तो मैंने पढ़ा नहीं, अरे ये टॉपिक तो मैंने पढ़ा नहीं, हम ये चीज़ें करने लगते हैं। एक बहुत बड़ा कारण स्ट्रेस का ये है। देखिए, मैं एक चीज़ आप सबको प्रॉमिस कर रहा हूँ कि आपने आज तक जितनी पढ़ाई करी है ना पिछले एक साल में, अगर वो सारा ही सिर्फ, सिर्फ वो सारा आप एग्जामिनेशन हॉल में रिप्रोड्यूस करने के कैपेबल होंगे, अगर उतनी चीज़ें ही आप एग्जामिनेशन हॉल में सही करके आ जाएंगे, आपका सिलेक्शन हो जाए। तो ना नई चीज़ों के पीछे भागना बंद।
कोई भी नया टॉपिक, कोई भी नया सोर्स, कोई भी नया पढ़ने पढ़ाने का तरीका, कोई मटेरियल हमें नहीं पढ़ना है, अनलेस मतलब ऐसा होगा कि आप किसी कोर्स का पार्ट है उसके कुछ अपडेट्स आ रहे हैं वो करिए, पर कोई नया सोर्स आपको नहीं लेना है, इस बात का ध्यान रखिए। कोई नया टॉपिक उठा के, कोई नया सब्जेक्ट उठा के आपको नहीं पढ़ लेना है। अब आपको जितनी हिस्ट्री पढ़नी थी पढ़ ली, अब आप ये सोचेंगे कि मैं मैंने मिडिवल इंडिया बिल्कुल नहीं पढ़ा है, चलो मैं आज से पढ़ के उसे खत्म करूंगा, तो पिछले एक साल में आपने जितनी भी पढ़ाई करी है उसको अच्छे से Revise नहीं कर पाएंगे। तो आप मिडिवल इंडिया के तीन चार सवाल तो कर देंगे एग्जामिनेशन हॉल में, पर जो बाकी 95 सवाल हैं जो मिडिवल इंडिया के नहीं हैं उनमें से आप 10 और गलत कर देंगे क्योंकि आपने अच्छे से Revise नहीं। तो आज से, आज एक मई है, from today you should ensure that your entire focus should be on revision. This revision will ensure कि exam में आपके एक साल की मेहनत रंग लाएगी। और अगर ये रिवीजन नहीं करोगे तो आप सोचोगे कि इस एक महीने में जो नई चीजें पढ़ ली है उससे आपको फायदा होगा, एक महीने में नई चीजें पढ़ने से फायदा नहीं होगा, उल्टा ये नुकसान भी। तो पहला, हमें अगले एक महीने में रिवीजन करना है, बहुत सारा रिवीजन। यहाँ पे मैंने एक स्ट्रैटेजी दी है कि कैसे हम एक महीने में तीन बार रिवीजन कर सकते हैं। तो I have divided your entire syllabus into six areas: history, art and culture, polity IR, geography mapping, science and technology, environment and economy. यहाँ पे ज्योग्राफी एंड मैपिंग होना चाहिए था, बट एनीवेज ये छह एरियाज हैं जो आपको अपनी Prelims की तैयारी में करने होते हैं। आपने आज तक इनमें जो जो पढ़ा है, जो जो सोर्स पढ़े हैं, जो जो नोट्स आपके पास हैं, जो ऑलरेडी आपने पढ़ा हुआ है, उनको लीजिए और तीन तीन दिन में कंप्लीट। तीन दिन में आज तक आपने जितनी हिस्ट्री, आर्ट एंड कल्चर पढ़ी है उन सोर्स को ही Revise करिए, कोई नई चीज नहीं। अनलेस मान लीजिए आपने कोई प्रोग्राम ज्वाइन किया था, उसकी तीन क्लासेस बाकी, हाँ वो कर लीजिए, वो नई चीज नहीं है, वही आपके प्रोग्राम का कंप्लीशन है। बट पिछले एक साल में आपने जित, जितना हिस्ट्री एंड कल्चर पढ़ा है ना, उसको तीन दिन में Revise करिए और सारे past year questions history and art and culture के करिए इन तीन दिन। तीन दिन के एंड में attempt a full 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 length test बहुत सारे आ रहे हैं। हम LevelUp IAS के भी फुल लेंथ टेस्ट मिल जाएंगे आपको। हम हर संडे को भी टेस्ट ले ही रहे हैं समीक्षा में। बाकी मैंने अभी वाजीराम एंड रवि के टेस्ट देखे थे कल, वो भी बहुत अच्छे हैं। That is another test you can do. तो full length test history and art and culture के फुल, सिर्फ history and art and culture के नहीं, मतलब पूरे सिलेबस का टेस्ट। तो हर तीन दिन में you complete one portion of the syllabus, हर तीन दिन में सिलेबस का एक पोर्शन कंप्लीट करिए और फुल लेंथ टेस्ट अटेम्प्ट करिए। इस तरीके से क्या होगा, आप अठारह दिन में आपने जो भी आप आज तक पढ़ा है उस सबको Revise कर पाएंगे, इन सारे एरियाज के पास्ट ईयर क्वेश्चंस कर पाएंगे। अब पास्ट ईयर क्वेश्चंस करते टाइम बस एक चीज का ध्यान रखिएगा कि जब हम हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी वगैरह पढ़ रहे हैं, पास्ट ईयर क्वेश्चन सारे रेलेवेंट हो सकते हैं, पर जैसे हम साइंस एंड टेक्नोलॉजी पढ़ते हैं तो ना 2005 का past year question may be about the launch of a space vehicle that year, तो वो आज के लिए रेलेवेंट नहीं होगा, तो वो नहीं हो पा रहा तो उसमें समय मत बर्बाद करिए, ठीक है। तो हमें क्या करना है, हमें पूरा फोकस रिवीजन पे रखना है। रिवीजन में क्या, तीन-तीन दिन लगाइए, जो आज तक पढ़ा है उसे Revise करिए, पास्ट ईयर क्वेश्चंस करिए, फिर 3 दिन के एंड में एक फुल लेंथ टेस्ट, 3 दिन के एंड में एक फुल लेंथ टेस्ट, 3 दिन के एंड में एक फुल लेंथ टेस्ट। ऐसे 18 दिन में आपने आज तक पूरे साल में जो पढ़ा है वो Revise कर पाओ, पहली बात। दूसरा, फिर हमें सेकेंड रिवीजन पे जाना होगा। सेकेंड रिवीजन में क्या करेंगे, जो चीजें आपने यहाँ तीन-तीन दिन में करी थी, 3 दिन में आपने क्या किया, एक सब्जेक्ट पूरा खत्म किया, उसके पास्ट ईयर क्वेश्चन सारे किए और एक फुल लेंथ टेस्ट किया था, वो सारी चीज आपको एक दिन में करनी है। अभी 3 दिन में आपने वो खत्म किया था, आप दोबारा Revise करोगे तो एक दिन में कर सकते हो, तो वो एक दिन में आपको यहाँ पे कंप्लीट करनी है। तो यहाँ पे आपको लगेंगे 18 दिन, 18 डेज, और यहाँ पे लगेंगे आपको 6 दिन। तो आज फर्स्ट ऑफ मई है, तो अगर आप ये करते हैं एटीन्थ मई को, you will be able to, uh, revise the entire syllabus, and then in next 6 days into by 24th May you will again be able to revise your entire syllabus. इस टाइम ना you will be kind of prepared for it. आपने बहुत सारे एमसीक्यूज किए हैं, आपने 6 फुल लेंथ यहाँ कर लिए हैं टेस्ट, 3 फुल लेंथ टेस्ट यहाँ, 2 फुल लेंथ टेस्ट यहाँ भी कर लिए, तो आपने पंद्रह बीस, बीस पच्चीस दिन में 8 टेस्ट भी पूरे किए और सबके पास्ट ईयर क्वेश्चंस भी किए, आप काइंड ऑफ प्रिपेयर्ड हैं। फिर क्या करना है, आखिरी में, आखिरी में जो भी चीज आपने पढ़ी यहाँ पे पूरी 18 डेज में, यहाँ पे पूरी छह, 6 डेज में, यहाँ पे 2 डेज में revise the whole, you will reach twenty six of May. 26 मई को पहुंच गए, 27 मई एक दिन बिफोर एग्जाम रिलैक्स, मन है तो कुछ चीजों को फ्लिप कर लीजिए, बट बिना स्ट्रेस लिए, बिना स्ट्रेस लिए, बिना पैनिक किए हुए, क्योंकि अगर, अगर आपने ये किया होगा, ये किया होगा ना, तो आप पैनिक होंगे भी नहीं, क्योंकि आपने हर चीज को 2 बार Revise कर दिया। पर अगर आप अभी नई चीजें पढ़ रहे होंगे ना, तो यहाँ पे भी पैनिक कर रहे होंगे, आखिरी दिन भी पैनिक होंगे, क्योंकि अ लॉट ऑफ थिंग्स जिस पे आपने बहुत मेहनत करी पूरे साल भर, आप अभी उसे Revise नहीं कर पाए और दिक्कत हो गई, तो वो नहीं कर। तो ये एक 26 डेज का स्ट्रैटेजी है, 18 दिन, 6 दिन, 2 दिन। मैं इसे 18 इंटू 6 इंटू 2 बोलता हूं for your revision for preliminary exam. तो अगर आपको अभी स्ट्रेस कम करना है, start focusing on revision. This is a way in which you can do that. Other than this कुछ और चीजें हैं जिन पे हमें ध्यान देना, जैसे एक है खाना।
देखिए, हमें पता है, लाइक आप में से बहुत सारे लोग अपनी फैमिली से दूर रह रहे होंगे और बाहर का खाना खा रहे हैं। कई बार क्या होता है, जब हम स्ट्रेस में होते हैं ना, तो ये मेस का खाना जो मिल रहा है या घर पे जो खाना बन रहा है, हम वो छोड़ के बाहर की चटपटी चीज़ें खाने लगते हैं। मज़ा भी बहुत आता है, मुझे भी गोलगप्पे बहुत पसंद है, पर अगले एक महीने के लिए मत करिए, क्योंकि किसी भी छोटे कारण से आपको फूड पॉइजनिंग हो गई, टाइफाइड हो गया, पूरा साल बर्बाद। तो अभी हेल्दी खाना खाइए, जिससे किसी भी तरह से बीमार होने का स्कोप खत्म होता है। मोर ओवर हेल्दी खाने के और भी फायदे हैं। डाइजेशन फूड ईजिली होगा, फ्राइड चीज़ को डाइजेस्ट करने में ज़्यादा टाइम लगेगा। हल्का खाना खाएंगे, फ्रेश खाना खाएंगे, आराम से डाइजेस्ट कर पाएंगे। फूड डाइजेशन में कम एनर्जी जा रही है तो पढ़ाई में ज़्यादा एनर्जी जाएगी। आप बहुत हेवी खाना खाओगे, उसे डाइजेस्ट करने के लिए आपकी बॉडी ज़्यादा एनर्जी कंज्यूम करेगी, यू विल फील टायर्ड, आपको सोने का मन करेगा, आप सो। एक इस चीज़ पे बहुत ज़्यादा ध्यान देना अगले एक महीने। अभी I know a lot of people जिनको टाइफॉइड हो गया दिल्ली में। मेरे एक दो दोस्त हैं जिनको फूड पॉइजनिंग जैसी प्रॉब्लम्स हुई हैं, तो वो अवॉइड करिए, क्योंकि हम आधे घंटे के मज़े के लिए, एक घंटे के मज़े के लिए बाहर जाके अभी कुछ खा लेंगे, गड़बड़ हो जाएगी। ये सब करेंगे सितंबर के बाद करेंगे, मेंस लिखने के बाद हम बहुत सारी चीज़ें खाएंगे बाहर से, अभी नहीं। दूसरा, हमें सोने पे ध्यान देना। देखो, बच्चों की ना ये आदत होती है प्रिपरेशन के टाइम वो रात रात भर जग रहे हैं, उन्हें लगता है बहुत मेहनत कर रहे हैं, उनका बस परसेप्शन है बहुत। अगर आप सात घंटे नहीं सो रहे हो ना, तो आपके बचे हुए टाइम पे पढ़ाई की इफेक्टिवनेस गिर जाती है। तो छः सात घंटे रोज सोइए, छः घंटे तो एटलीस्ट सोइए, और वो टाइमली मैनर में। ये नहीं कि सुबह छः बजे सोने जा रहे हैं आप सब। मुझे पता है, मैं मैं खुद अपने कॉलेज डेज में सुबह तीन तीन चार चार बजे तक जगा रहता था, वो टाइम अलग था। यहाँ पे एक दिन प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन में एक दिन आपका पूरा एक साल बर्बाद कर देगा, जो कॉलेज में शायद नहीं हो। तो ये इंश्योर करिए कि ट्वेंटी सेवेंथ को जब आप रात में ग्यारह बारह बजे सोने जाएंगे, आपको फटाक से नींद आएगी। और वो होने के लिए क्या जरूरी है कि आप उसी टाइम पे लगभग सोते रहे हैं। अगर आप रोज रात भर जग रहे हैं, एक तो आपकी पढ़ाई अच्छी नहीं होगी, दूसरा ट्वेंटी सेवेंथ को आप सो नहीं पाएंगे। और नहीं सोना फिर से एग्जाम को उतना ही बर्बाद करेगा जितना आपका पुरानी चीज को, को Revise नहीं करना। क्यों? क्योंकि हम सोए नहीं होंगे तो जो चीज अगले दिन आती भी होगी ना, वो भी अच्छे से नहीं। तीसरा है, आपको थोड़ा सा अपने आप को पूरे अगले सत्ताईस अट्ठाईस दिन अगर फुल एनर्जी में रखना है तो आपको रिलैक्स होने के लिए आधा घंटा रोज कुछ करना होगा। फॉर एग्जाम्पल कुछ नहीं, शाम को आधा घंटा निकालिए and go for a walk in the nearby park. Mask लगा के जाइए क्योंकि कोविड वगैरह फैल रहा है थोड़ा सा, but go for a walk. कुछ नहीं, वॉक करने 10-15 मिनट वॉक करने के बाद आप बहुत टायर्ड फील कर रहे हैं, आराम से चेयर पे बैठ, पढ़ाई का मत सोचिए उस आधे घंटे, रोज आधा घंटा ये करिए। उस टाइम वो डिस्ट्रेसिंग के लिए बहुत जरूरी है। पूरे टाइम पढ़ने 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 की बातें सोचते रहते हैं ना, तो फिर हमारी एफिशिएंसी कम हो जाती है। वो बोलते हैं ना कि अगर दो लोग एक पेड़ को काटने के लिए बैठे हुए हैं, एक आदमी बीच-बीच में रुक के अपने आरी को धार दे रहा है, वो ज़्यादा अच्छे से पेड़ काट पाएगा। तो ये आपको भी बीच में रुक के, बीच में अपने आप अपने आप को रिलैक्स करके ज़्यादा एफिशिएंसी से पढ़ाई की तरफ जाना। इन चीज़ों पे थोड़ा सा ध्यान दीजिए। अभी एक महीने सबके साथ, सबके साथ ये बड़ी बहुत आ, ये सारी चीज़ें ना सबके साथ होने वाली, जो रैंक वन लाने वाला है और जो रैंक 500 लाने वाला है और जो आ, बहुत मेहनत करने के बाद सेलेक्ट नहीं होगा, वो ये सारी प्रॉब्लम्स सारे बच्चों के साथ आएंगी। इनमें वो बच्चे जो कि इन प्रॉब्लम्स को रिजॉल्व कर लेंगे, इन प्रॉब्लम्स को वो समझ जाएंगे कि मैं रात भर जगा तो था और बहुत पढ़ाई तो करी, पर अगले दिन पूरा दिन मैं टायर्ड टायर्ड सा फील करता रहा, मुझे नहीं करना चाहिए। जो बच्चा ये समझ जाएगा वो एग्जाम में अच्छा परफॉर्म करेगा, अपने पोटेंशियल के बराबर परफॉर्म कर पाएगा। पर जो बच्चा यही गलतियां दोहराता रहेगा दोहराता रहेगा, बाहर जाके खाना खाएगा, Revise करने की बजाय नई चीज़ें पढ़ रहा होगा, सोने का टाइम कोई फिक्स नहीं रखेगा, अपने आप को रिलैक्स करने के लिए थोड़ा भी टाइम, रिलैक्स करने का मतलब सिर्फ ये नहीं है कि पार्क में जाना, आपके फैमिली में, आपके दोस्तों में there would be people जिनसे बात करके आप, आपको अच्छा लगता होगा। पाँच दस मिनट उनसे बात करिए रोज, वो आपको गाइड भी करेंगे और आपको अच्छी फीलिंग भी आनी चाहिए। ठीक है, मैं बस यही कुछ बातें आपसे, आप लोगों के साथ करना चाहता था। आ, आप लोगों ने बहुत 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 मेहनत करी है और मुझे पता है अगले 25 दिन भी बहुत मेहनत करने वाले। उस मेहनत को सही डायरेक्शन में करने के लिए कुछ चीज़ों का ध्यान रखना है, वो ही उन चीज़ों के बारे में ही मैं आज बात करने वाला था। तो मैं होप कर रहा हूं कि ये चीज़ें आपके लिए यूज़फुल रहेंगी। मैं कोशिश करूंगा हर तीन चार दिन में आपको सही डायरेक्शन में रखने के लिए कुछ चीज़ों के बारे में जो मैं जनरली बच्चों से इंडिविजुअल लेवल पे बात करता हूं, मैं आपके सामने आके आपसे मिल के थ्रू यूट्यूब सबसे बात कर पाऊं, ताकि सारे बच्चे उससे बेनिफिट कर पाए। चलिए, thank you very much.